तो संसद में जिस तरीके से अटैक हुआ था, उन शहीदों को नमन करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में नजर आ रहे हैं।
भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा,
संसद भवन पहुंचे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इन तस्वीरों में हैं और साथ ही साथ बीजेपी अध्यक्ष आप देख पा रहे हैं जेपी नड्डा सहित तमाम गणमान्य यहाँ पर पहुंचे हैं। संसद अटैक्स के शहीदों को नमन करने के लिए, पुष्प अर्पित करने के लिए, श्रद्धांजलि करने के लिए पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संसद भवन।
तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। संसद हमले के शहीदों को नमन करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच चुके हैं। गृहमंत्री अमित शाह भी नजर आ रहे हैं, साथ ही बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा मौजूद हैं, साथ ही लोकसभा स्पीकर ओम बिरला भी मौजूद हैं शहीदों को नमन करने के लिए। इस वक्त ये तस्वीरें आपके सामने। 22वीं बरसी है आज, 2001 में यह अटैक हुआ था और शहीदों को नमन करने के लिए आज पूरा देश शहीदों को नमन कर रहा है और इसी क्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी संसद भवन पहुंच चुके हैं। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ भी आपको नजर आ रहे हैं, उनकी भी मौजूदगी इस वक्त संसद में। ये तस्वीरें आपके सामने।
तो आज ही के दिन 2001 में लोकतंत्र का मंदिर कहा जाता है संसद, वहां पर आतंकी हमला हुआ था और इस वक्त आप तस्वीर देख पा रहे हैं, तमाम गणमान्य लोग आप देख सकते हैं। उपराष्ट्रपति पहुंचे हैं, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला सभी पहुंचे हैं शहीदों को नमन करने के लिए, पुष्प अर्पित करने के, श्रद्धांजलि देते हुए नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में संसद अटैक के शहीदों को श्रद्धांजलि देंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी। गृह मंत्री अमित शाह वहां पर हैं, जेपी नड्डा पहुंचे हुए हैं, लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला को आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। सभी के कर कर शहीदों को नमन करेंगे, श्रद्धांजलि अर्पित की जाएगी।
तो बता दें कि शीतकालीन सत्र उस वक्त चल रहा था और उसी दौरान अचानक संसद परिसर में गोलियों की आवाज सुनाई देने लगी। AK-47 के साथ सफेद एम्बेसडर कार में संसद परिसर में आतंकी घुसे और गोलीबारी करना शुरू कर दिया।
रामपाल, शहीद ओम प्रकाश, शहीद विजेंद्र सिंह, शहीद घनश्याम और CPWD के कर्मचारी शहीद देशराज की शहादत पर गर्व है। इन सभी शहीदों को हम श्रद्धापूर्वक नमन करते हैं।
अब पार्लियामेंट ड्यूटी ग्रुप CRPF की सम्मान गार्ड शहीदों के सम्मान में सलामी देगी।
तो 13 दिसंबर 2001 के दिन भारतीय संसद में सुबह
अब हम शहीदों के सम्मान में मौन धारण करेंगे।
2001 के दिन भारतीय संसद में शीतकालीन सत्र का समय था, जब एकाएक आतंकी परिसर में आए थे और इस बड़े अटैक को अंजाम दिया गया था। और आज संसद भवन परिसर में श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए आप देख सकते हैं तब तमाम गणमान्य लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। संसद भवन से आपको इस वक्त हम लाइव विजुअल्स दिखा रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित उपराष्ट्रपति पहुंचे हैं यहाँ पर तमाम शहीदों को नमन करने के लिए, पुष्प अर्पित करने के लिए। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रद्धांजलि दी है। देश आज इन शहीदों को नम आंखों से याद कर रहा है। 22वीं बरसी जो है आज संसद पर हुए इस हमले की, जो 2001 13 दिसंबर के दिन भारतीय संसद पर अटैक किया गया था।
बता दें कि इस आतंकी हमले में संसद भवन के गार्ड और दिल्ली पुलिस के जवान समेत 9 जवान शहीद हो गए थे। 15 के करीब लोग जो कि घायल हो गए थे। उन तमाम जवानों को इस वक्त नमन किया जा रहा है, उन्हें श्रद्धांजलि दी जा रही है, उन्हें याद किया जा रहा है और मौन धारण कर श्रद्धांजलि उन्हें अर्पित की गई।
ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, संसद भवन परिसर की तस्वीरें हैं और इस वक्त श्रद्धांजलि दी जा रही है, नमन किया जा रहा है उन शहीदों को।
अब सभी गणमान्य जन अमर शहीदों के सम्मान में पुष्पांजलि अर्पित करेंगे।
आतंकी हमला हुआ, शीतकालीन सत्र उस वक्त चल रहा था। 13 दिसंबर 2001 शीतकालीन सत्र के दौरान सुबह सुबह अचानक से गोलीबारी की आवाज सुनाई देती है। आतंकी एम्बेसडर कार में आते हैं और फायरिंग AK-47 के द्वारा की जाती है। ऐसे में गार्ड्स और दिल्ली पुलिस के जवान उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं। इस दौरान दिल्ली पुलिस के जवान और गार्ड्स शहीद हो जाते हैं। ये दिवस भारत के इतिहास में कोई भूल नहीं पाया है और आज उन शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रद्धा सुमन अर्पित किए और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की ये तस्वीरें श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए।
बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को आप तस्वीरों में देख सकते हैं, जो कि नम आंखों से याद कर रहे हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन तस्वीरों में हैं। शहीदों को आज याद किया जा रहा है, उनके परिजनों से जो है शोक संवेदनाएं प्रकट की जा रही है, व्यक्त की जा रही है। प्रधानमंत्री खुद उनसे बातचीत कर रहे हैं, उनके परिजनों से, उनके बच्चों से, उनकी पत्नियों से, जो कि सब यहाँ पर पहुंचे हुए। देखिए आपको नजर आ रहा है एक नन्हा सा बालक इन तस्वीरों में है और तमाम जो परिजन हैं उन शहीदों के जिनको हमने उस आतंकी हमले में खो दिया था, जिन्होंने अपना सर्वस्व न्यौछावर किया था उस आतंकी हमले में, वो तस्वीर आपके सामने इस वक्त परिजनों से मुलाकात करते, भेंट करते उपराष्ट्रपति नजर आ रहे हैं, पीएम मोदी उनसे बातचीत करते नजर आ रहे हैं और साथ ही साथ तमाम गणमान्य लोग यहाँ पर पहुंचे कि कर कर शहीदों को याद करते हुए संसद भवन पर हमले की 22वीं बरसी पर पुष्प अर्पित करने के साथ ही परिजनों से भेंट करते, बातचीत करते पीएम मोदी और साथ ही साथ तस्वीरों में हमारे उपराष्ट्रपति भी हैं जगदीप धनखड़, जिनको आप देख सकते हैं।
तो ये दृश्य आप देख रहे हैं संसद भवन परिसर से, और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हमारे देश के लिए जो वीर सपूत जिन्होंने अपने प्राणों का बलिदान दिया, उनके परिवारों से मिलते हुए बेहद भावुक कर देने वाला ये क्षण
पीएम मोदी और दोनों साथ साथ परिजनों से भेंट करते, बात करते नजर आ रहे हैं।
उन लोगों के लिए भी ये देख सकते हैं आप किस प्रकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शहीदों के परिवारजनों से मुलाकात करते हुए, उनसे दिल की बात साझा करते हुए।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, तमाम सभी गणमान्य व्यक्तियों ने अभी श्रद्धा सुमन अर्पित किए वीर सपूतों को जो 13 दिसंबर 2001 को शहीद हो गए थे। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां उन्हीं शहीदों के परिवारजनों से अपनी संवेदनाएं प्रकट करते हुए, उनसे बातचीत करते हुए।
और बिल्कुल हौसला बढ़ता है भावना जब कोई परिवार, शहीदों का परिवार जब अपने बीच में प्रधानमंत्री को पाता।
तो ये तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं, ये वो फैमिली मेंबर्स हैं जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इस वक्त मुलाकात कर रहे हैं। जो टीवी तस्वीरें आप देख रहे हैं अपनी टीवी स्क्रीन पर, आपको बता दें कि शहीदों के परिजन पहुंचे हुए हैं, ये भी श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए, उन्हें नमन करने के लिए यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। शहीदों के परिवारजनों के साथ मुलाकात करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और साथ ही साथ उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ भी आपको नजर आ रहे हैं। इस वक्त शीतकालीन सत्र चल रहा है और 13 दिसंबर 2001 को भी शीतकालीन सत्र का समय था जब ये आतंकी हमला हुआ और उन आतंकियों को खदेड़ने के लिए जवानों ने अपना सर्वस्व निछावर कर दिया। उन्हें आज याद किया जा रहा है, पूरा देश उन्हें आज नमन कर रहा है।
और पूरा देश उन वीर सपूतों को नमन, उनको श्रद्धांजलि दे रहा है।
सभी से मुलाकात देखिए, अधिकारियों के साथ भी मुलाकात करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बातचीत करते हुए इस वक्त उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के साथ।
साल जरूर बहुत बीत गए, लेकिन वो हमला आज भी लोगों को याद है।
लोकसभा स्पीकर ओम बिरला भी आपको नजर आ रहे हैं तस्वीरों में।
था हमारे जो वीर सपूत हैं उनकी शहादत भी याद है।
इसके पहले मौन धारण किया गया और मौन धारण करते हुए अपना सम्मान प्रकट उन शहीदों के लिए किया गया।
उन शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की आज संसद भवन परिसर में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जगदीप धनखड़, जेपी नड्डा, अमित शाह के द्वारा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी यहाँ मौजूद और श्रद्धांजलि अर्पित की।
और ये तस्वीरें संसद भवन के परिसर की हम आपको दिखा रहे हैं।
उसके बाद जिस प्रकार शहीदों के परिवार से प्रधानमंत्री ने मुलाकात की, उन्हें आश्वासन दिया, उन्हें ढांढस बंधाया, वो अपने आप में बहुत कुछ बयान करता है।
पूरी सुरक्षा व्यवस्था के बीच श्रद्धांजलि कार्यक्रम यहां पर हुआ और तमाम फैमिली मेंबर्स भी पहुंचे हुए हैं जिनसे मुलाकात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी की है। दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं।
आपको बता दें कि इस आतंकवादियों से मुकाबला करते हुए सुरक्षाकर्मी जो थे वो शहीद हो गए थे और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत तमाम गणमान्य व्यक्तियों ने उन 9 शहीदों को पुष्पांजलि अर्पित की, भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करी और श्रद्धा सुमन अर्पित किए।
2001 से आज 2023 तक 22 साल इस आतंकी हमले को हो गए। 22वीं बरसी आज है। देश शहीदों को नमन कर रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रद्धांजलि दी। संसद भवन परिसर की ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और उन शहीदों के परिजन भी पहुंचे, उनके बच्चे भी पहुंचे हुए हैं आज संसद भवन परिसर में और उनके साथ मुलाकात बातचीत करते हुए प्रधानमंत्री नजर आए।
इस आतंकवादी हमले में शहीद वीर जवानों को अपनी जान निछावर करनी पड़ी थी, लेकिन उन्हीं शौर्य और पराक्रम का प्रतीक है कि आज जो है वो देश उन्हें याद कर रहा है, उन शहीदों को जिन्होंने संसद परिसर की सुरक्षा के लिए अपनी जान गंवाई थी।
इसके पहले श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए, उन्हें श्रद्धांजलि दी गई और अपना सम्मान मौन प्रकट करते हुए भी उन शहीदों के लिए दिया गया।
हमारे वीर जवानों ने भावना समय समय पर अपने शौर्य और पराक्रम का जलवा दिखाया है।
तुम्हारे जाबाज जवान मां भारती के इन वीर सपूतों ने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया देश और लोकतंत्र के मंदिर की सुरक्षा को सुनिश्चित करते हुए।
ये साबित किया है कि अगर कोई आंख उठाकर भी दुश्मन देखेगा तो उसकी आंखें नोच ली जाएंगी। जिस तरह का अटैक होगा, काउंटर अटैक उससे ज्यादा तगड़ा होगा।
22वीं बरसी आज संसद पर हमले की है। देश इन शहीदों को नमन कर रहा है और उसी की एक तस्वीर इस वक्त आपको संसद भवन से नजर आ रही है, जहां पर पीएम मोदी ने श्रद्धांजलि अर्पित की।
और उस शौर्य और पराक्रम का कई बार हमने जलवा देखा है। हमने देखा है कि अपनी जानों का खेल कर किस प्रकार देश की सुरक्षा की जाती है, रक्षा की जाती है।
सभी गणमान्य लोग यहां पर इस वक्त नजर आ रहे हैं और जिन जाबाजों ने अपना सब कुछ, मां भारती के सपूतों ने जो लोकतंत्र के मंदिर की रक्षा में अपना बलिदान दिया था, उनके परिजन यहाँ पर पहुंचे हुए हैं।
और भारत तो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और लोकतंत्र के मंदिर पर हमला वो कैसे बर्दाश्त किया जा सकता था।
उनके परिजन से भेंट करते पीएम मोदी नजर आए, बात करते प्रधानमंत्री नजर आए और साथ ही साथ ये जो तस्वीर इस वक्त आपके सामने है, जहां एक तरफ शहीदों को देश नमन कर रहा है, पुष्प अर्पित किए गए, पीएम मोदी समेत तमाम लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, उपराष्ट्रपति पहुंचे
और जिस प्रकार हमारे देश के वीर जवानों ने सुरक्षा में लगे जो जवान थे उन्होंने अपने शौर्य और पराक्रम का जलवा दिखाया, जिस प्रकार हमले को नाकाम करते करते अपने प्राणों की आहुति दे दी।
बिल्कुल, और उसी बलिदान को आज पूरा देश नमन कर रहा है।
हुए हैं, लोकसभा के स्पीकर पहुंचे हुए हैं, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पहुंचे हुए हैं, केंद्रीय गृह मंत्री पहुंचे हुए हैं।
आज कृतज्ञ राष्ट्र जो है वो 13 दिसंबर 2001 में जो सुरक्षाकर्मी देश के लिए जिन्होंने अपनी जान न्यौछावर कर दी, उस बलिदान को आज पूरा देश नमन कर रहा है, पूरा देश श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा
सब जो गणमान्य लोग यहाँ पर अपनी उपस्थिति को दर्ज करवाते हुए यहाँ से परिसर से संसद के निकलते हुए और जो परिजन हैं इन जाबाजों के, वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। संसद परिसर में सब देखे जा सकते हैं। उनसे मुलाकात की है पीएम मोदी ने, अपनी संवेदनाओं को प्रकट किया और तस्वीरें इस वक्त आपके सामने लाइव हैं जो कि संसद भवन परिसर से मिल रही हैं, जहां पर परिजन भी इन शहीदों के पहुंचे हुए हैं। पीएम मोदी ने इन सबसे मुलाकात भी की है, बात भी की है। ये सब पुष्प अर्पित कर रहे हैं अपने सपूतों को, मां भारती के इन वीर बेटों को आप देख सकते हैं। तस्वीरें इनकी लगाई गई हैं बाकायदा और एक एक कर कर सभी ने यहाँ पर इनको नमन किया, श्रद्धांजलि अर्पित की। तीन तस्वीरें आपके सामने। देश शहीदों को नमन कर रहा है। 22वीं बरसी क्योंकि आज है संसद पर हुए अटैक की, 13 दिसंबर 2001 वो तारीख थी और संसद भवन परिसर में इस वक्त जो श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए सब लोग पहुंचे थे वो एक एक कर कर यहाँ से निकलते हुए पीएम मोदी ने भी जब श्रद्धांजलि अर्पित की उसकी तस्वीरें आपके सामने। दूसरी तस्वीर में और 2001 में जब आतंकी हमला हुआ था, जाबाजों ने किस तरीके से इस पूरे अटैक को नाकाम किया था अपनी शहादत देते हुए, और उन सभी जाबाजों को आज देश नमन कर रहा है। तीन तस्वीरें आपके सामने।
बिल्कुल, ये तीन तस्वीरें आप देख रहे हैं और 2001 में कैसे आतंकी हमला हुआ था उसका चित्रण भी आपके सामने, कैसे व्हाइट एम्बेसडर में आतंकी घुसते चले जाते हैं parliament के कैंपस के अंदर और उसके बाद ताबड़तोड़ गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं और इस बीच उन्हें रोकने की कोशिश होती है, उनको खदेड़ने की कोशिश होती है। दिल्ली पुलिस के जवान, संसद परिसर में मौजूद गार्ड्स।
Zee News.